तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बना के बताया जिसमें मैंने बताया था Samsung A30s में नया अपडेट आया है और वहां पर कमाल के नए नए फीचर्स को जोड़ दिया गया है। जैसा कि मैंने कुछ वीडियोस बना के बताया भी, आज भी मैं आपको बताने वाला हूं Samsung A30s का नए फीचर के बारे में जो कि नए अपडेट होने के बाद आया है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ, अब आप नेविगेशन जो कीज़ होती है, जैसा कि मैंने वहाँ पर थंबनेल पर लगा के रखा होगा, आप वहाँ पर नेविगेशन कीज़ को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं और अच्छे अच्छे से उसमें आप बहुत कुछ कर सकते हैं नेविगेशन कीज़ के साथ। तो आगे आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung A30s के नए नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल के गुड लक ऐप में। जैसे ही आप गुड लक ऐप में जाएंगे, यहाँ पर आपको करना क्या है, जो नेव स्टार करके आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपको ले जाएगा आपको प्ले स्टोर, उसके गैलेक्सी स्टोर पर, और वो आपको डाउनलोड करने के लिए बोलेगा। तो उसको डाउनलोड या इंस्टॉल करने के बाद आपको वापस गुड लक ऐप में आना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, जो आपको नीचे नेविगेशन बटन्स दिख रहे हैं, आप यहाँ पर प्री डिफाइंड बहुत सारे नेविगेशन बटन्स दिए गए हैं। आप उसके लेआउट को या उसके डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं। लाइक जैसे मैंने यहाँ पर ऊपर चेंज करा, आप दिख रहे होंगे, तो ये नीचे भी यहाँ पर चेंज हो गया। अगर मैं यहाँ पर से अलग चेंज करूँगा तो फिर ये नीचे चेंज हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर बहुत सारे आपको प्री प्री डिज़ाइन दिए गए हैं, आप चाहें तो उसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये चीज़ कर सकते हैं। और अगर आप बैक आके भी देखेंगे तो आपको बाहर भी ये चीज़ दिख रहा होगा कि ये चेंज हो गया है। अगर आप चाहते हैं कुछ नया यूनिक करना तो आप यहाँ पर ये चीज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है शो एंड हाइड बटन का, जो भी बहुत काम का फीचर है। अगर आप देख रहे होंगे अभी ये जो नेविगेशन जो कीज़ है अभी परमानेंट यही है। अगर आप चाहते हैं कि बार बार नीचे चली जाए तो आप इस पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद होगा क्या दोस्तों, अब आप देखेंगे जब भी आपका शो नेविगेशन की यहाँ से नीचे से हट गया, जब आपको उसको वापस लेके आना है तो यूँ पर स्वाइप करेंगे, यहाँ डबल टैप करेंगे तो अब ये परमानेंट फिक्स हो गया। अगर आप जब तक मोबाइल ऑफ नहीं करेंगे जब तक ये यहाँ पर रहने वाला है। और अगर आप चाहते हैं कि इसको हटाना तो आप यहाँ पर डबल टैप करेंगे, ये हट जाएगा। बट एक चीज़ और, अगर आप यहाँ पर होम स्क्रीन पे आ जाएंगे तो होम स्क्रीन पे वो हटने नहीं वाला, होम स्क्रीन पे परमानेंट रहने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि होम स्क्रीन से भी हट जाए तो आपको यहाँ से इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप बाहर आके देखेंगे तो आप देखेंगे होम स्क्रीन से भी हट गया है नेविगेशन की। जब आपको लेके आना है आप इस पर क्लिक करेंगे, वापस आएंगे और आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जो कि अच्छा है। अगर आप चाहते हैं कुछ अपने साइड अलग से डिज़ाइन करना तो आप इसको ऐसा यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो सबसे काम के फीचर हैं वो है न्यू कन्वर्सेशन में। न्यू कन्वर्सेशन में यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अपने हिसाब से कलर डिज़ाइन कर सकते हैं। जो भी प्री डिफाइन ज़्यादा कलर नहीं दिए, बस नॉर्मल कलर दिए हैं। कलर डिज़ाइन करने के बाद आपको उस पर सेव पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो कलर है यहाँ पर आ गया है। और अगर आप नेविगेशन की को यहाँ पर ऊपर करेंगे तो नीचे आपको कलर भी दिख रहा होगा। थोड़ा लाइट है बट वो कलर इफेक्ट इसमें आ गया है। अगर आप कोई दूसरी ऐप में देखेंगे या फिर थोड़ा गौर से देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर ये कलर चेंज हो गया है।
उसके बाद दोस्तों इसमें और भी चीज़ कर सकते हैं, यहाँ पर न्यू कन्वर्सेशन पे जाएंगे, यहाँ जाएंगे बटन लेआउट पे। अब आप बटन जो लेआउट है उसको भी चेंज कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं जो नेविगेशन की है वो सेंटर में आ रही है। अगर आप चाहते हैं ये राइट हैंड साइड चली जाए तो पूरा राइट हैंड साइड हो गया, लेफ्ट हैंड चली जाए तो लेफ्ट हैंड हो गया। और सबसे कमाल ऐड बटन, यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि इसमें कुछ और ऐड कर दें जिसको आप ईजिली शॉर्टकट की तरह यूज़ कर सकते हैं, लाइक यहाँ पर मैंने ये लगा दिया स्क्रीनशॉट का ऑप्शन, और यहाँ पर आप लगा सकते हो कुछ भी ऑप्शन जो भी बहुत सारे इसमें दिए गए हैं। अगर आप कुछ भी और लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं, या volume up, volume down, power off button, screen off button, या और भी बहुत को लिया। लाइक मैंने यहाँ पर स्क्रीन ऑफ लगा दिया। यहाँ पर मैक्सिमम आप फाइव सेट कर सकते हैं या बोल सकते हैं टू ऐड ऑन कर सकते हैं, तीन दो ऑलरेडी हैं ही, दो और एडिशनल ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ऐड कर लिया मैंने। ऐड करने के बाद जैसे ही आप इसको डन करेंगे तो अब ये देखेंगे डन करना है। डन करने के बाद आपको यहाँ से सेव करना है। जैसे ही आप सेव करेंगे आपका जो लेआउट है यहाँ पर सेव हो जाएगा। नीचे जो कि पहले दिख रहा था ये आपको दिख रहा होगा, और यहाँ पर आपको नीचे देखेंगे तो आपका नया यहाँ पर लेआउट पूरी तरह से चेंज हो गया है। अगर आपको स्क्रीन ऑफ करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो मोबाइल की स्क्रीन ऑफ हो जाएगी। और ऐसे ही अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको सिंपल ही उसका दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करेंगे और वो स्क्रीनशॉट ले लेगा, जो कि बहुत कमाल का है। और भी उसमें ऐड ऑन करने के फीचर हैं। अगर आप चाहते हैं उसमें, अगर आप ज़्यादा गाने सुनते हैं कि गाने को फॉरवर्ड, बैकवर्ड या पॉज, जो भी बहुत कुछ वहाँ पर ऐड ऑन है आप वहाँ पर भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों लास्ट में आएंगे आइकन पे। लास्ट जो दिया गया है आइकन का, अगर आप चाहते हैं जो आइकन की जो शेप है उसको चेंज करना, लाइक जैसे रिसेंट का जो आइकन है आपको ऐसा दिख रहा होगा, अगर आप चाहते हैं उसको चेंज करना, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पर रिसेंट से रिलेटेड चीज़ें मिल जाएंगी। आप जो भी चाहते हैं वहाँ पर, या और कुछ भी चाहते हैं कि उसकी जगह आइकन रखना, लाइक मैंने डाल दिया रिसेंट की जगह मुझे भैया ये सन दिख जाए, या होम पे गया, होम के लिए भी आपको कुछ चेंज करना हो तो उस पर क्लिक कर दो। ऐसे ही यहाँ पर बैक पे गए, जो भी आपको चीज़ करना हो सब पे क्लिक कर दो और उसके बाद यहाँ से उसको सेव कर दो। सेव करने के बाद वापस यहाँ पर क्लिक करोगे तो अब देखोगे आप यहाँ पर सबका पूरा बटन पूरी तरह से चेंज हो गया। पर यूज़ कर आप करेंगे तो आपको यूज़ वैसा ही होगा, यहाँ से रिसेंट होगा, यहाँ से होम होगा और वहाँ से बैक होगा। तो आप इसको ऐसे भी मॉडिफाई कर सकते हैं ताकि लोग अरे लगे भैया आपने ये क्या कर लिया। उसके बाद दोस्तों जो अब बताने वाला हूँ वो है स्वाइप गेजर को लेके। तो दोस्तों स्वाइप गेजर पे आने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आता है ट्रांसपेरेंट हिंट का। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई हिंट दिखाई दे तो आपको हिंट पे क्लिक कर लेना है। आपको यहाँ पर पहले उसको अलाउ करना रहेगा, तब आपको ट्रांसपेरेंट हिंट दिखाई देगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑन करेंगे, जैसे यहाँ पर ट्रांसपेरेंट हिंट का ऑप्शन दिख रहा है, आप यहाँ पर देख रहे होंगे आपको ये हिंट दिख रहा है और थोड़ा लाइट हो जाता है। अगर आप चाहते हैं उसको और थोड़ा लाइट करना तो ये लाइट हो जाएगा, बट आप उसको जब यूज़ कम करेंगे तो आपको कम दिखने वाला है। यूज़ जब करेंगे तो आपको बहुत कम दिखने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि वो डार्क दिखे तो आप यहाँ से हटा देंगे तो परमानेंट वहाँ पर आपको डार्क दिखता रहेगा। और उसके नीचे यहाँ पर दिया है बैक सेंसर सेंसिटिविटी, मतलब कि अगर आप देखेंगे जब अगर आप इसको यहाँ से मैं फुल कर दूंगा तो अगर मैं कहीं से भी इतने एरिया में जो भी वहाँ पर दिख रहा होगा लाइट में तो वहाँ से बैक हो जाएगा। तो आप उसको यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हैं, लेफ्ट या राइट साइड जो भी आप चाहें कि जल्दी से आपका काम हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आएंगे हैंडल पे, तो गैजेट की हैंडल की विड्थ भी आप यहाँ पर इंक्रीज़ कर सकते हैं ताकि अच्छे से वहाँ पर काम हो जाए। और कुछ नहीं दिया यहाँ पर, कुछ ज़्यादा खास मॉडिफिकेशन नहीं है। और अगर आप चाहते हैं बाकी जैसा था वैसा का वैसा हो जाए तो आप रीसेट पे क्लिक करेंगे और वहाँ पर सबका सब वैसा का वैसा हो जाएगा। तो दोस्तों यही जो नए फीचर्स बताए, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हैं और चाहे तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक you.